हम जो है दो फार्मूला और देखने जा रहे हैं 20 और 21 तो 21 यह हमारा है सबसे पहले 21 कर लेते हैं क्योंकि 21 के बाद ही हम 20 करेंगे क्योंकि 20 वाला जो है 21 से ही आसानी से हो जाएगा तो यह सिंपल सा फार्मूला लिखा है देखे इसका यूज क्या है कि 2 cos x into cos y equal to cos x plus y plus cos x minus y यानि अगर दो एंगिल हमारे cos के product में लिखे हैं गुडा में लिखा है और दोनों को योग में लिखना है तो यह फार्मूला ऐसे sign के लिए है यह तो एक एक करके हम लोग देखते हैं सबसे पहले हम लोग पहला वाला फार्मूला देखते हैं पहला हमारा है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे चलिए अभी हम लोग लिखते हैं इससे चारू खार्मूले एक साथ भी आ जाएंगे और कौस का फार्मूला हम लोग यценmas करें गया हम लोग दो नो कौस का फार्मूला हम लोग है एक्स प्लस वाई वाला कैसा याद रखते हैं कॉस में दोनों कॉस कॉस होते हैं और एक साइन साइन यानि की एक टरम पुरा कॉस कॉस का और एक टरम साइन साइन का और यहां पर प्लस है तो बीच में क्या होता है माइनस यहां पर माइनस है तो बीच में प्लस अब हम लोग क क्या करते हैं समिकराट एक और दो को जोड़ देते हैं तो यह हमारा सब्सक्राइब प्लस कोस x-y equal to हमारा sin x sin y जो है प्लस menos cancel हो जाएगा और कोस x कोस y दो बाद जोड़के 2 कोस x कोस y तो हमारा पहला फार्मूला आ गया कि 2 कोस x कोस y वराबर कोस x प्लस y प्लस कोस x प्लस गार्मूला हम लोगी तब प्रूब हो गया दूसरा फार्मूला हम लोगों को देखें क्या करना है समीकराण 1 माइनस समीकराण 2 कर देते हैं समीकराण 1 से समीकराण 2 को घटा देते हैं तो यह हमारा क्या हो जाएगा cos x plus y minus cos x minus y left hand side, right hand side हमारा क्या होगा यह cos x cos y plus में है और जब minus करेंगे तो यह minus में आ जाएगा तो यह cos x cos y वाला ट्रम कतम हो जाएगा और यह minus sin x sin y और minus sin x sin y जोड़के हमारा क्या हो जाएगा minus 2 sin x sin y तो यानि हमारा minus 2 sin x sin y बरावर cos x plus y minus cos x minus y यह हम लोगों ने second part prove कर लिए अब अब third और fourth part को prove करने के लिए हम लोग sin x plus y और sin x minus y का फार्मूला यूज करेंगे तो sin x plus y हमारा क्या होता है sin x cos y plus cos x sin y और sin x minus y में क्या रहता है वहाँ पर बस minus हो जाता है sin x cos y minus cos x sin y इसको एक्वेशन नंबर 3 और इसको एक्वेशन नंबर 4 हम लोग कर लेते हैं क्या करते हैं 3 प्लस 4 तो यह हमारा क्या हो जाएगा sin x plus y plus sin x minus y जब इन दोनों को जोड़ करेंगे तो cos x sin y ए अपोजिट चलने के खतम हो जाएगे और sin x cos y दोनों जोड़के 2 sin x cos y तो यह हमारा फार्मूला अगला थार्ड वाला प्रोव हो गया है कि 2 sin x cos y बराबर sin x plus y plus sin x minus y अब हम लोग क्या करते हैं समीकर तीन माइनस समीकर नों 4 अगर हम लोग कर दें तो देखें लेफ्ट हैंड साइड हमारा क्या बजाएगा sin x plus y minus sin x minus y और राइट हैंड साइड हमारा है sin x cos y plus cos x sin y minus sin x cos y minus cos x sin y this equal to sin x cos y plus cos x sin y minus से multiply किये तो sin x cos y plus cos x sin y sin x cos y sin x cos y और cos x sin y cos x sin y 2 cos x sin y यह हमारा होगया sin x plus y minus sin x minus y तो अगर आपको प्रूविंग ध्यान है फार्मूले का तो आप जरूरत परने पर निकाल वे सकते हैं यह हमारे चार फार्मूले होगे जो हमारे 21 वाले थे अब जो है 20 नमबर फार्मूला जो हमको प्रूव करना है देखे हमारा 20 नमबर है हमारा यह 20 नमबर फार्मूला हमारा है cos x plus cos y बराबर 2 cos x plus y by 2 cos x minus y by 2 और cos x minus cos y बराबर यह और sin x plus sin y यह चार फार्मूले हम लोगों को प्रूव करने हैं पहले हम लोग जो है केस नमबर के help से इसको आसानी से प्रूव कर लेंगे उसके बाद याद करने की ट्रिक भी हम लोग देख लेंगे कि जिससे हमेशा हम लोगों को याद रहे तो जो हम लोगोंने 21 जो हम लोगोंने प्रूव किया था simply उसी से हमारा हो जाएगा कि हम को दोन्ता को निखाल लेते हैं तो क्या करते को अदैसे एक्स क्लॉस वाई वराबर हमारा क्या होता है वाक्तो सीय मारेज्ट प्रून साइन एक्स है y और cos x-y नमारा क्या होता है cos x cos y plus sin x sin y अब इन दोनों क्यों लोग जो है जोड देते हैं तो हमारा क्या हो जाता है cos x plus y plus cos x minus y और इधर जोड़ते हैं तो sin x sin y के नमारा क्या जाता है 2 cos x cos y अब इसी में हम लोग क्या करते है x plus y जो है इंगिर उसकी जगा पे theta और x minus y की जगा पे phi जो है जो है मान लेते हैं तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो 2x बराबर हमारा क्या हो जाएगा theta plus phi इसका मतलब हो गया कि x बराबर theta plus phi by 2 और x की बराबर theta plus phi by 2 इसमें रखेंगे तो theta plus phi by 2 plus y equal to theta y equal to theta minus theta plus phi by 2 equal to 2 theta minus theta minus phi by 2 equal to theta minus phi by 2 यानि x हमारा यह आगया y हमारा क्या आगया theta minus phi by 2 यानि अगर हम लोग x plus y के जगा पे इसमें जो है इस फारूले में theta रखें और x minus y बराबर phi मान लें तो x तो हमारा यह क्या हो जाएगा left hand side हमारा क्या हो जाएगा left hand side हमारा क्या हो जाएगा cos x plus y के जगा पे हम लोगों के आगया माना theta cos theta plus x minus y के जगा पे phi cos theta plus cos phi बराबर 2 और cos x यानि x की जगा पे हमारा क्या आया है theta plus 5 by 2 2 cos theta plus 5 by 2 into cos theta minus 5 by 2 यानि यह similar formula हम लोगों का जो आगया जो पहला prove करना था कि cos x plus cos y बरावर 2 cos x plus y by 2 cos x minus y by 2 यहाँ पे हम लोगों का क्या हो गया बस x y की जगा पे theta 5 है तो इससे कोई फर्व तो पड़ेगा नहीं यहाँ पे हम लोग जो है इस पुराने formula में x y यूज कर ले थे इसलिए मानने के लिए हम लोगों ने theta 5 यूज किया आप इसको जो है इसकी जगा पे बाद में transfer कर लेंगे x और y तो यही formula हमारा हो जाएगा कि cos x plus cos y ब्रावर 2 cos x plus y by 2 और cos x minus y by 2 तो यह पहला formula हम लोगों का प्रूव हो गया कि cos x यानि दो कोड हमारे plus की रूप में लिखे हमों और उनको multiplication में बदलना हो तो cos theta plus cos 5 ब्रावर 2 cos theta plus 5 by 2 cos theta minus 5 by 2 यह पहला हमारा प्रूव हो गया अब हम लोग जो है अगला देखते हैं लोगों ने देखा था कि cos x plus y ब्रावर cos x cos y minus sin x sin y और cos x minus y हमारा क्या होता है cos x cos y plus sin x sin y equation number one equation number two अब हम लोगों ने क्या किया पहले में add किये थे यह घटा देते हैं तो यह हमारा हो जाएगा cos x plus y minus cos x minus y equal to cos x cos y minus sin x sin y minus cos x cos y plus sin x sin y यह हमारा हो जाएगा तो यह हमारा हो जाएगा cos x cos y minus sin x sin y minus cos x cos y minus sin x sin y cos x cos y फतम हो जाएगा तो यह हमारा cos x plus y minus cos x minus y बराबर minus two sin x sin y क्योंकि sin x sin y minus में sin x sin y में जोड़के minus two sin x sin y फिर हम लोग वह करेंगे x plus y equal to theta और x minus y equal to 5 यह हमारा x equal to क्या जाता है theta plus 5y2 और y equal to हमारा क्या था theta minus 5y2 इन दोनों को solve कर लेंगे add कर देंगे तो x equal to theta plus 5y2 और x की value इसमें रख देंगे तो y की value पता चल जाएगी तो यह हम लोग जब replace करते हैं इसमें तो यह हमारा क्या हो जाएगा cos x plus y की जगा पे theta cos theta minus cos x minus y की जगा भी 5 minus two sin x की जगा पे theta plus 5y2 और y की जगा पे sin theta minus 5y2 यह हमारा formula हो गया cos theta minus cos phi का formula अभी हम लोग 4 formula को इकठा देखेंगे उसके बाद में यार्ट कैसे रखा जाता है यह भी देख लेंगे पहले हम लोग अगला sin x plus sin y वाला प्रूब कर लेते हैं थर्ड फार्मूला हमको प्रूब करना है plus cos x sin y और sin x minus y हमारा क्या होता है sin x cos y minus cos x sin y इन दोनों को हम लोग अगर जोड लें तो left part हमारा हो जाएगा sin x plus y plus sin x minus y और right part को जोड़ेंगे तो cos x sin y या पोजिट चिनका कतम होके 2 sin x cos y हो जाएगा क्योंकि sin x cos y plus sin x cos y 2 sin x cos y अब इसमें हम लोग क्या करते हैं y x plus y equal to theta x minus y equal to phi y तो यहां से हमारा x की value क्या जाती है theta plus phi by 2 और y की value theta minus phi by 2 इसमें हम लोग put कर देता हैं तो यह हमारा होगे x plus y equal to theta sin theta plus sin phi equal to 2 sin theta plus phi by 2 cos theta minus phi by 2 यह अगला फार्मूला हम लोगे अगला फार्मूला हम लोगे sin theta plus sin high का equation number 1 equation number 2 अगर हम लोगे जोग करें तो 1 plus 2 है अगर 1 minus 2 हम लोग कर दें तो sin x plus y minus sin x minus y यह left part हो गया, right part हमारा क्या होगा cos x sin y यह plus है, यह minus, यह minus plus होके यह जूड जाएगा और sin x cos y, sin x cos y cancel हो जाएगा तो this equal to हो जाएगा हमारा 2 cos x sin y और फिर हम लोग वही पूट कर देंगे x plus y अरावाद theta तो यह sin theta minus sin 5 equal to 2 cos theta plus 5 by 2 और यह sin theta minus 5 by 2 तो यह चारो फार्मूला हम लोग देख लेते हैं और इससे याद करने की technique भी हम लोग जो है अभी develop कर लेते हैं कि कैसे हम लोग इसको याद रखेंगे तो पहला हमारा क्या है cos x plus cos y दूसरा हमारा क्या है cos x minus cos y तीसरा हमारा क्या है sin x plus sin y अच्छा उता हम लोगों का क्या है sin x minus sin y अब इसमें यह चीज है कि 2 तो सब में रहेगा 2 सब में रहेगा और जो sin cos का angle होगा 1 x plus y by 2 होगा और 1 x minus y by 2 होगा यह दो point तो clear है अब cos x plus cos y में जो ऐसे याद रखेंगे कि जो दोनों term हमारे होते हैं वो क्या होते हैं cos वाले होते हैं यानि cos x plus y by 2 और cos x minus y by 2 तो यह cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2 cos वाला complete होगा अब cos x minus cos y में क्या होगा यहाँ पर minus आजाएगा बस minus आएगा और cos x plus cos y में दोनो cos और cos x minus cos y में दोनो sin यानि sin x plus y by 2 और sin x minus y by 2 और sin x plus sin y में हमारा क्या होगा 2 पहला sin होगा x plus y by 2 और अगला क्या होगा cos होगा ठीक है इसमें क्या होगा उल्टा हो जाएगा जो जो इंगिल sin के साथ था वो एंगिल हमारा क्या हो जाएगा cos के साथ 2 cos x plus y by 2 sin x minus y by 2 तो यह हम लोग कैसे इस चारो फर्मूले को याद रखेंगे कि cos x plus cos y में जो होता है हमारा दोनों term cos के होते हैं और एंगिल तो हमारा क्या होगा एक x plus y by 2 और x x minus y by 2 यह तो दोनों में एंगिल हमारा यह होगा तो cos में और 2 सब में रहेगा 2 cos cos x plus y by 2 cos minus में cos x minus cos y में दोनों sin के रहेंगे और एक minus यहां रहेगा sin x plus sin y में पहला एंगिल x plus y का sin के साथ अगला cos के साथ और sin x minus sin y में उल्टा हो जाएगा जो एंगिल यहां पे sin के साथ था यहां cos के साथ तो यह हमारा खारमुलाद जो है हमारे जो जितने थे सारे complete होगे अब हम लोग इसके आगे question करेंगे